टॉप 10 यंगस्ट पाकिस्तानी एक्ट्रेसेर्स अंडर 25 नमबर वन अलीजेह शाह अलीजेह शाही क्यूबा पाकिस्तानी अभिनेत्री हैं जो पिछले कुछ वर्षों से हमारे शोबेज उद्योग में सक्रिया हैं और उनके सभी प्रदर्शन इंटर्नेट पर प्रसिद्धी पा रहे हैं वह महज 19 साल की हैं और इतनी कम उम्र में ही वह पुराने पाकिस्तानी अभिनेता और अभिनेत्रियों जितनी मशबूर हैं ISPR द्वारा निर्मित नातक एहद ए वफाक में उनका उलेखनी प्रदर्शन था जिसमें उन्होंने एक मासूम पात्र दुआ के रूप में अभिने किया था यह घुमिका उनके लिए बिलकुल उप्यूक थी और सभी ने उनके प्रदर्शन का आनंग लिया और उन्हें अन्य मेगा परियोजनाव में भी देखना चाहते थे उनके अन्य प्रसिद नातक, ताना बाना, सुपरस्टार, दिल्मॉम का दिया और कई अन्य हैं जो देखने लाइक हैं वह सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली पाकिस्तानी अभिनित्रियों में से एक हैं मीनल खान एक युवा प्रतिभाशाली अभिनित्री है, जिनका जन्म 22 साल पहले कराची में हुआ था और उन्होंने 2021 में एक प्रतिभाशाली पाकिस्तान अभिनिता आखसान बोसिरिक्राम से शादी भी की वा प्रशंसित और चहिती अभिनित्रियों में से एक हैं लेकिन कभी-कभी वा अपने दर्शकों की उम्मीदों के अनरूप नहीं रही वा अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर काफी एक्टिव रहती हैं और यही बात उनके लिए परेशानी का कारण भी बनी वा अपने अकाउंट पर जो भी पोस्ट करती हैं उस पर उनके सभी प्रशंसक और फॉलोर्स ध्यान देते हैं उनकी शादी के सभी कार्यक्रमों को फोटोग्राफरों ने कवर किया और उन्होंने अपने पती के साथ अपनी पसंदीदा तस्वीरे भी साजा की इमान खान मीनल खान की जुड़वा बहन है और दोनों अभिनेतरिया एक ही उम्रकी हैं वे एक साथ एक विशेश बंधन साजा करते हैं क्योंकि उनकी कोई और बहन नहीं है वे एक दूसरे के साथ रहना पसंद करते हैं और अन्य पाकिस्तानी कलाकारों के साथ भी जिन्हें में प्यार करते हैं और प्रशनसा करते हैं इमान खान की शादी मुनीद बट से हुई है जो हमारे शोबिस उद्योग में एक प्रसिद और उच्छ बुप्तान वाले अभिनेता हैं अनिया आमिर एक बहुमुखी अभिनेत्री है जो कुछ साल पहले पाकिस्तानी शोबिस उद्योग में दिखाए दीती और अब अपने करियों में धमाकेदार काम कर रही है वह इस साल सिर्फ 25 साल की है और अपने मंत्र मुख्धरूप और शुदर सफेद रन के कारण पहले ही प्रसिद्नी पा चुकी है अनिया की अभी तक शादी नहीं गुई है और हम आगामी वर्षों में उसकी शादी की किसी योजना के बारे में नहीं जानते है इकरा अजीज एक बहुत ही प्यारी युवा पाकिस्तानी अभीनेत्री है जिनके अभीने की सभी जनता बहुत सराहना करती है और वह निश्चित रूप से चानती है कि लोगों को कैसे आकरशित किया जाए और प्रशंसा कैसे ब्राप की जाए वह अभी सिर्फ 22 साल की है और पहले से ही एक प्रसिद अभीनेता यासिर भुसेन से शादी कर चुकी है हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि समय इतनी दीदी से कैसे बीच जाता है और छोटे बच्चे अब बड़े हो गए है पाकिस्तान की सबसे कम उम्र की अभीनेत्रियों में से एक अरिहा रजी है जो बच्चपन से इस शोबिस में काम कर रही है वह अभी सिर्फ 19 साल की है नंबर 7 सोहे अली अब्रो सोहे अली अब्रो एक बगीचे का फूल है जिसे बहुत पहले ही नश्ट कर दिया गया था उनका जन्म 25 साल पहले डॉक्टरों की एक परिवार में हुआ था जिनकी 9 साल की छोटी उम्र में अपनी छोटी गुडिया को इस दुनिया में अकेला छोड़कर एक कार दुर्गमतना में स्वाभाविक मृत्यू हो गई थी वह कई प्रसिद नातकों और फिल्मों में दिखाई दी है उन्हें आन्य पाकिस्तानी अभिनेताओं के साथ उनके उल्लेक नियकार्यों के लिए कई कुरसकारों से भी सम्मानत किया गया है और उन्होंने खुद को एक सम्रिधा और मेहनती अभिनेतरी के रूप में साबित किया है किंजा हाश्मी भी एक मशहूर अभिनेत्री है जिन्होंने अभी तक 25 साल का आकड़ा पार नहीं किया है और उन्हें अक्सर अपनी उम्री की अन्यप्रसिद हस्तियों के साथ देखा जाता है मरियम खलीफ एक छोटी सी लड़की है जिसका क्यूट लुग बहुत मनमोहक है और इससे सभी पाकिस्तानी अभिनेत्रियों के साथ साथ जनता भी पसंद करती है यह छोटी सी दिवा सिर्फ 15 साल की है और अत्यदिक बुगदान पाने वाली पाकिस्तानी अभिनेत्रियों में शुमार की जाती है मरियम फातिमा इग्युवा पाकिस्तानी अभिनेत्री है जिनका जन्म 1997 में हुआ था और अब वह अपना 25 जनम दिन मनाने जा रही है वो एक खुबसूरत लड़की है जिसने 2016 में अपना करियर शुरू किया था और सभी पाकिस्तानी कलाकार उसके अभिने के दिवाने है